नमस्कार मैं हूँ राव विश्वकर्मा आप देख रहे हैं NBT Online मध्यप्रदेश की शतरपुर में सिटी कोत्वाली पर हुए पत्थराव के बाद इस मामले का बुख्य आरोपी हाजी शहजाद अली नप चुका है इस पर आरोप है कि इसी ने सिटी कोत्वाली पर पत्थराव कराया था और मध्यप्रदेश पुलिस से पंगा लेने की जुरुत की थी जिसका इसको बहुत बुरा खामियाजा भुगत ना पड़ा है इसके आलीशान हविली नुमा घर पर बुल्डोजर एक्शन ले लिया गया है इसके आलीशान घर को सियम मोहनी अदव के बुल्डोजर ने मल्बे में बदल दिया है छतरपुर के मस्तान सहप कॉलोनी में मौजूद इसका घर इलाके की पहचान हुआ करता था करणों की कीमत वाले इसके आलीशान घर को तोड़ दिये जाने के बाद अब धीरे धीरे इसकी कहानी खुलकर सामने आने लगी है एक दोर ऐसा भी था जब हाजी शहजाद ठेले पर घुम घुम कर पुराने कपड़े बेचा करता था जबकि इसका भाई फयाज अली ओटो चलाये करता था लेकिन फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि देखते ही देखते इन पर पैसों की बरसाथ होने लगी और इसने कुछ ही सालों में करोणों की सबबत्ती बना ली इसके जिस मकान को गिराय गया है उसकी कीमत करोणों रुपए आखी गई थी इसे लेकर कुछ लोगों का आरोप है कि ये और इसका भाई फयाज बदमाशी दबंग गई के बल पर जमीने और दूसरों लोगों की प्रॉपर्टी हडपा करते थे इसी तरह का रूप एक रिटायर्ट सरकारी कर्मशारी दिन देयाल असाटी और उनके बेटे शर्द असाटी ने भी लगाया है उनका कहना है कि हाजी शहजाद अली और इसके छोटे भाई फयाज अली ने इनकी करोणों रुपे की प्रॉपर्टी पर कबजा किया हुआ है उनका दावा है कि ये दोनों भाईयों का इलाके में अच्छा आतंक है इनके खिलाफ मोख खोलने का मतलब मुसीबत मोलने ना है पीडित दिन दियाल असाटी ने बताया कि जब हाजी शहजाद अली और इसके भाई ने इनकी प्रॉपर्टी को कबजा किया तब कई हथियार बंद लोग इन्हें धमकाने के लिए भी आये थे इनके खिलाफ कोई मोख खोलने की हिम्मत नहीं करता उन्होंने ही बताया कि आज से करीब 20-25 साल पहले हाजी शहजाद अली और उसका परिवार पुराने कपड़े के कारुबार किया करता था जबकि उसका छोटा भाई शेरिंग ओटो चलाता था असाटी ने बताया कि साल 1988 में एक कारुबारी के मर्डर केस के बाद से ही उसके अचानक दिन बदलने लगे थे और वो देखते ही देखते करोड़ पती बन गया था हाला कि उस केस में इसे दो साल तक जेल में भी रहना पड़ा था फिर इसका प्रभाव ऐसा बढ़ा कि मुस्लिम समाज में इसकी पूच बढ़ती चली गई यहां तक कि इसके आलिशान घर पर मुस्लिम समाज के लोगों के कुछ चोटे मोटे मामलों की सुनवाई और उनका निप्टारा भी होने लगा इस पर ऐसा आरोप लगाने वाले असाटी परिवार का कहना है कि साल 2008 में नवगाव के पास नेशनल हाईवे पर उन्होंने अठाई सो वर्क फिट का एक प्लॉट खरीदा था जिसके उन्होंने चार दिवारी भी कराई थी लेकिन 2010 में छतरपूर पत्राव मामले के आरोपी हाजी शाजाद अली के भाई फयाज और उसके गुर्गों ने डुप्लिकेट डॉकुमेंट्स बना कर जमीन पर कबजा कर लिया फर्जी कागस के आधार पर रोने कोर्ट में ऐसा केस बनाया कि वो केस जीत भी गए लेकिन असाटी परिवार इस केस को बाद में जीता हाजी शाजाद पर आरोप है कि ये अवैद खरनन के कामों में भी सक्री रहा है जबकि इसी तरह के कई आपराधिक मामलों में इसका नाम उच्छलता रहा है लेकिन अधितर बार अपने प्रभाव के चलते लोग इसका नाम लेने से बचते रहे हैं इससे डरते रहे हैं लेकिन कहते हैं ना कि अगर आप कुछ गलत करते हैं तो एक ना एक दिन आपका दिन जरूर आता है आपको उसकी भरपाई करनी पड़ती है खेर इस खबर में फिनाल इतरा ही इस तरह के बाकी अपडेट्स के लिए आप लगातार बने रहें एन्बिटी आउनलाइन के साथ